नेक्स्ट बीडम एंड टैटूम हमने पहले देखा कि सबसे पहले जो जीन की थियोरी थे उसमें वन जीन वन प्रोडक्ट था और बीडम एंड टैटूम ने कहा कि वन जीन वन एंजयम जीन है वह लास्ट में जाकर एंजयम का निर्माण करता है लेकिन उसके बाद जो भी डिस्कवरी हुई उसमें ये पता चला कि जीन के द्वारा जो भी प्रोडक्त बनता है वो जरूरी नहीं है कि एंजयम का ही कारिय करें structural proteins पी काफी पाए जाता है ठीक है proteins पी कई प्रकार के होता है structural यानि जहां जैसे plasma membrane है वहाँ पर जो protein पाए जाते हैं वह structure का निर्माण करते हैं तो उनको structural protein कहा जाता है वो protein भी जीन से ही बने हैं तो यह कोई जरूरी नहीं है कि जो gene है वो जाके enzyme का ही निर्माण करें तो बाद में यह जो hypothesis है वो change हो जाती है one gene one protein hypothesis उसके बाद यह जो one protein वाली hypothesis भी थोड़ी सी modified कर दी गई क्योंकि बहुत सारे gene होते हैं जो पूरा protein नहीं बनाते हैं जैसे कि एक example बता रहे हूं कि जो hemoglobin है उसकी दो chain होती है दो polypeptide आप कह सकते हैं polypeptide यानि amino acid का एक बहुलक जो separately अलग से काम नहीं करता है यह दोनों chain alpha और beta जब एक साथ include होती है तब जाके यह hemoglobin में change होती है तो यह दोनों peptide polypeptide अलग अलग gene से निर्मित होती है यह संतसिस होता है अलग अलग gene से तो अब जो gene है वो एक ही polypeptide बना रहा है तो हम यह कह सकते हैं कि जो वन जीन वन प्रोड़क्ट वन जीन वन एंजाइम फिर वन जीन वन प्रोटीन और एंड में जाके यह वन जीन वन पॉलिपटाइड में चेंज हो गए अब यह वन पॉलिपटाइड अलग से भी काम कर सकता है किसी के साथ इंक्लूड होकर भी काम कर सकता है ती एच मौर्गन की जीन थेओरी हम पढ़ चुके हैं और क्लासिकल जीन कंसेप्ट भी हमने पढ़ लिया लेकिन फिर भी आप देफिनेशन देखना है जीन इस दे यूनिट आप फीजियोलोजिकल फंक्शन जीन, segregation of characters, mutation gene can be defined, discrete particle inherited in Mendelian rules and occupy definite locus on the chromosome and responsible for expression of specific phenotypic characters यह हिंदी में है characters हैं अब gene के थोड़े से देख ले, number of gene in each organism is more than number of chromosome hence, several genes are located on the each chromosome तो किसी भी species में chromosome की एक definite number होता है लेकिन gene का भी definite number ही होता है genes बहुत सारे होते हैं और एक chromosome पर वो सारे gene specific crumb में arrange होते हैं और the gene are arranged in a single linear order like bead on string तो जैसे माला में मोती होते हैं उस तरह से gene एक particular sequence में पाई जाते हैं gene occupy a specific location called locus यह भी ध्यान रखें लोकस क्या होती है gene की position होती है कि क्रोमोजोम में किस स्थान पर located है like address जो हमारा जैसे address होता है कि हम colony में कौन से number के home में रहते हैं जीन में भी एक्जिस्ट इन मैंनी अल्टरनेट फॉर्म लाइक कॉल्ड अलीज तो आलीज के बारे में आपने में खूब पड़ रखा है कि एक जीन एक फिनो टाइप करेक्टर डिसाइड करता है एक लक्षण डिसाइड करता है अब उस लक्षण में भी वेरियेशन होते हैं अलग अलग प्रकार के कई प्रकार के अब इस्पिशन के बारे में आपने पड़ रखा है कि जीन में जब चेंज होता है जब नुक्लियोटाइट सिक्वेंस चेंज होती है यह किसी बी प्रकार से अधिशन डेलिशन होता है तो उसको mutation कहा जाता है जो अचानक होता है and gene are capable of self-duplication तो जो DNA का replication होता है उसमें replication के द्वारा दूसरा जो helix बनता है तो gene पूरा का पूरा वापस copy हो जाता है तो इसलिए हम कहते हैं कि gene are capable of self-duplication जाता है